2024 को लेकर भारतीय जनता पार्टी लगातार एक्शन और इलेक्शन के मूड में चल रही है। बीजेपी की कोशिश है कि 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले होने वाले 5 राज्यों के विधानसभा चुनाव में बेहतर परफॉर्मेंस की जाए। सबसे बड़ी बात यह है कि इन 5 राज्यों में छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान जैसे राज्य भी शामिल हैं, जिसको लेकर बीजेपी पूरी तरीके से तैयार है। हालांकि इस चुनाव में बीजेपी अब उत्तर प्रदेश के विस्तारकों को उतारने जा रही है। उत्तर प्रदेश के 500 से ज्यादा विस्तारक इन राज्यों में जाएंगे। भारतीय जनता पार्टी की केंद्र और प्रदेश सरकार की योजनाओं और उनकी नीतियों को लोगों तक पहुंचाएंगे। वो सवाल जो लगातार विपक्ष उठा रहा है, उनके जवाब इन विस्तारकों के जरिए देने की कोशिश होगी। साथ ही साथ संगठन के उन कील कांटों को भी दुरुस्त करने की कोशिश होगी, जिससे कि विधानसभा चुनाव में बेहतर परफॉर्मेंस की जा सके। क्योंकि यह पांचों राज्यों के विधानसभा काफी अहम है, क्योंकि इनके बाद सीधे लोकसभा के चुनाव होंगे। यही एक वजह है कि प्रधानमंत्री मोदी खुद 27 जून को भोपाल में इन अल्प विस्तारकों को संबोधित भी करेंगे। हालांकि पूरे देश भर के विस्तारक भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जुड़ेंगे, जिसमें कोशिश होगी कि भारतीय जनता पार्टी की नीतियां और रीतियां और केंद्र सरकार के काम इन विस्तारकों के जरिए लोगों तक पहुंचाए जाएं, केंद्र सरकार की योजनाओं के लाभ बताए जाएं और विपक्षियों के सवालों के जवाब भी दिए जाएं, ताकि 2024 के लिए माहौल बनाया जा सके।
में भारतीय जनता पार्टी लगातार अपने कार्यक्रम को लेकर एकदम एक्टिव मोड में आ चुकी है। 80 में 80 का लक्ष्य रखा है और जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी प्रधानमंत्री मोदी के 9 साल के सफल कार्यकाल को लेकर एक जनसंपर्क अभियान चला रही है। इसके बाद माना जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ने अपने सभी शीर्ष पदाधिकारियों के साथ सभी कार्यकर्ताओं को दिशा निर्देश दिए हैं कि इन जनसंपर्क अभियान में किस तरीके से कार्य किए गए हैं उसकी एक ब्यौरा मांगा गया है। माना जा रहा है कि क्षेत्रवार, मंडलवार और बूथ स्तर के सभी कार्यकर्ताओं को ये दिशा निर्देश दिए गए हैं कि किस तरीके से जो कार्य योजना की गई थी, क्या कार्य किए गए थे और जनसंपर्क अभियान में किस तरीके से जो कार्यक्रम बनाए गए थे उन कार्यक्रम में किसने कितनी प्रतिभागिता की है, इसको लेकर एक विस्तृत रिपोर्ट तलब की गई है। बताया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी 2024 के मिशन के लिए 80 में 80 का जो लक्ष्य रखा उसको पाने के लिए अब सभी कार्यकर्ताओं की भूमिका की एक तरीके से जांच करेगी। माना जाए सबको दी गई कार्य को कितना कार्य पूर्वक निभाया गया है इसकी भी जांच की जाएगी और किस तरीके से किसी कार्यकर्ताओं के अगर कार्य नहीं किया गया तो उसके पीछे का आधार क्या था, क्या कोई नाराजगी थी या शीर्ष नेतृत्व की तरफ से कोई उसको सहयोग नहीं मिला था, इससे की पूरी एक रणनीति बनाई जाएगी जिसके लेके आगे समय में काम किया जाएगा और 2024 के पहले कोई भी अगर मनमुटाव होता है तो उसको खारिज कर दिया जाएगा।
2024 लोकसभा चुनाव से पहले समान विचारधारा के जितने भी विपक्षी दल हैं उनको एक मंच पर लाने की कवायद तेज हो चुकी है। कल बिहार के पटना में विपक्षी दलों की एक बड़ी बैठक होने जा रही है और इस बैठक से पहले आज ही तमाम विपक्षी दलों के जो बड़े दिग्गज चेहरे हैं, जो नेता हैं, उनके पहुंचने का सिलसिला बिहार के पटना में शुरू हो गया है। इसके साथ ही जहां पर यह कार्यक्रम रखा गया है वहां पर तमाम पोस्टर बैनर लगाए गए हैं, चाहे अखिलेश यादव की बात करें, नीतीश कुमार की बात करें, राहुल गांधी की बात करें, ऐसे पोस्टर लगाए गए हैं और विपक्षी दलों के समर्थन में तमाम तरीके की बातें लिखी गई है। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी ने इस बैठक से कहीं ना कहीं किनारा किया है। हालांकि इसका हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि पारिवारिक कार्यक्रम की वजह से वो इस बैठक में सम्मिलित नहीं हो पाएंगे और विपक्षी दलों की इस बैठक को शुभकामनाएं उन्होंने जरूर दी है। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने केंद्र सरकार द्वारा लाए गए अध्यादेश के खिलाफ समर्थन मांगा है विपक्षी दलों से। अब कल देखना होगा कि कल जब विपक्षी दलों की एक बड़ी बैठक होती है तो इसमें किन किन विषयों को लेकर चर्चा होती है और आगे की क्या कुछ रणनीति बनाई जाती है, क्योंकि आपने देखा कि किस तरीके से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने हाल ही में तमाम विपक्ष के नेताओं से मुलाकात की थी और कहीं ना कहीं सभी विपक्षी दलों को एक मंच पर लाने की कवायद इनकी ओर से की जा रही है। इससे पहले भी ममता बनर्जी ने ऐसी कोशिश की थी, हालांकि तब कहीं ना कहीं वो नाकामयाब रही। अब देखने वाली बात होती है कि क्या नीतीश कुमार इसमें कामयाब होते हैं।
आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर जिस प्रकार महागठबंधन से जीतन राम मांझी अपने हम पार्टी को अलग कर लिया, हालांकि बताया जा रहा है कि जीतन राम मांझी 3 दिन से लगातार यहां दिल्ली में पड़े हुए हैं। ये अमित शाह से भी मिले, संतोष जी पूर्व मंत्री से जब बात हुई तो संतोष सुमन ने कहा कि हम लोगों को महागठबंधन की सरकार के कार्यकर्ता और आला अधिकारी भी नेता बोलते थे कि हम पार्टी एक छोटी दुकान है, हम लोगों की भावनाओं से खेलने का उन्होंने काम किया। यहाँ तक संतोष सुमन ने कह डाला कि हम लोग जब तक थे हम लोग दम घोट कर उस पार्टी में बने हुए थे। हालांकि अब अमित शाह से मिलने के बाद अब हम पार्टी का जो समर्थन होगा वो बीजेपी के साथ होगा लोकसभा चुनाव में। हालांकि कुछ कहा भी नहीं जा सकता है, आने वाले विधानसभा में हो सके तो फिर अलग भी होने का भी चांस लग रहा है। लेकिन जिस प्रकार देखा जाए कि जीतन राम मांझी अपने हम पार्टी के साथ और अपने पूरे कार्यकर्ताओं के साथ अब दिल्ली में अमित शाह से मिलने के बाद काफी खुश दिख रहे हैं।
लखनऊ नगर निगम की आज पहली बैठक होने जा रही है। इस दौरान जो कार्यकारिणी के 12 सदस्य हैं उनके लिए चुनाव भी होगा। आपको बता दें, भारतीय जनता पार्टी ने देर रात अपने सभी जो प्रत्याशी थे उनके नामों का ऐलान कर दिया। वहीं समाजवादी पार्टी ने भी 2 प्रत्याशियों के नामों का ऐलान किया। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी के पास वर्तमान समय में 99 पार्षद हैं मेयर को मिलाकर के। वहीं दूसरी ओर बात करें तो समाजवादी पार्टी के पास 24 जो है पार्षद हैं। तो ऐसे में एक जो कार्यकारिणी सदस्य के लिए 11 वोटर की जरूरत पड़ती है, जिसके हिसाब से भारतीय जनता पार्टी कुल 10 कार्यकारिणी सदस्य अपने नगर निगम में बैठाने में सफल होगा। निश्चित तौर पर आज की बैठक होगी, उस दौरान कहीं ना कहीं चर्चा होगी कि किस तरीके से नगर निगम को आगे ले जाना है, विकास के रास्ते कैसे खोलने हैं, साथ ही साथ जो वित्तीय कमी चल रही है उसको कैसे दूर।
लखनऊ विकास प्राधिकरण उन लोगों के लिए जो है समाधान दिवस करने जा रहा है, यानी कि आज संविधान दिवस पे कई ऐसी चीजें होंगी जिन पे लगातार ब्यौरा दिया जा रहा था, यानी कि लोगों की बड़ी समस्या है और उन समस्याओं को लेकर कहीं ना कहीं उनका समाधान नहीं मिल पा रहा है। उन समाधान दिवस के अवसर पर वो अपने पहुंचेंगे एलडीए में और एलडीए पहुंच करके वहां पर अपनी समस्या को नोट कराएंगे। यानी कि साफ है कि इस बार के समाधान दिवस में बुजुर्गों और दिव्यांगों के लिए समाधान दिवस रहेगा। यानी साफ है कि दिव्यांग और बेरोजगार जो बुजुर्ग हैं वो यहाँ पे अगर आते हैं तो निश्चित तौर पे उनकी सुनवाई की जाएगी। यानी साफ है कि लखनऊ विकास प्राधिकरण में बहुत से ऐसी फाइलें हैं जो अब तक रुकी हुई हैं, कहीं ना कहीं उनका समाधान नहीं हो पा रहा है, जिसको लेकर के लखनऊ विकास प्राधिकरण के LDA BC उनने कड़े निर्देश जारी किए हैं और उसके बाद से समाधान दिवस पर उन लोगों की आज जो है सुनवाई की जाएगी।
लखनऊ के सिविल कोर्ट में 7 जून को संजीव जीवा को गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया गया था, जिसके बाद उत्तर प्रदेश सरकार ने एसआईटी गठित करने के निर्देश जारी किए थे। हालांकि पहले जब एसआईटी गठित की गई थी तो 7 दिनों का समय एसआईटी को दिया गया था, लेकिन 7 दिनों में जांच पूरी ना होने के कारण एसआईटी को 7 दिन का समय और दिया गया था और वो समय सीमा आज पूरी हो रही है। अब देखना होगा कि एसआईटी अपनी जांच रिपोर्ट में क्या कुछ लिखकर शासन को सौंपेगा, क्योंकि जिस तरीके से कोर्ट परिसर में सुरक्षा को भेद कर इस तरीके से संजीव जीवा को मौत के घाट उतारा गया, उसे साफ जाहिर होता है कहीं ना कहीं पुलिसकर्मियों की भी लापरवाही इस पूरे प्रकरण में नजर आई थी।
देश के कई प्रतिष्ठानों पर आयकर विभाग की लगातार छापेमारी जारी है। बात करें कानपुर की तो यहाँ पर राधा कृष्ण पुरुषोत्तम ज्वेलर्स व जुगल किशोर ज्वेलर्स के साथ ही इरशाद मिर्जा की जो ऑफिस ऑफ कार्यालय है या और जहाँ फैक्ट्री है वहाँ पर लगातार छापेमारी जारी है। आपको बताते चले कि आयकर विभाग को लगातार पिछले कई दिनों से सूचना मिल रही थी कि सोना चांदी के जो भी कारोबारी हैं वो सोना चांदी की जो अवैध काली कमाई है उसको रियल इस्टेट के बिजनेस में लगा रहे हैं। इस तरह की शिकायत के बाद आयकर विभाग की टीम सक्रिय हुई और उन्होंने साक्ष्य जुटाने शुरू की। साक्ष्य जुटाने के बाद उन्हें जो इनपुट मिले उसके आधार पर आयकर विभाग के 300 अधिकारी कर्मचारियों को लगाया गया छापेमारी के। कानपुर ही नहीं, दिल्ली, आगरा, लखनऊ, कानपुर समेत कई ऐसे जिले हैं, वहाँ पर देश के कई ऐसे कोने हैं जहाँ पर लगातार छापेमारी जारी है और आयकर विभाग की टीम कार्रवाई कर रही है। पुलिस का भी सहयोग है। पुलिस लगातार उन ज्वेलर्स शॉपों के बाहर मौजूद है जहां पर किसी को अंदर जाने दिया ना किसी को बाहर जाने दिया। फिलहाल अभी तक आकलन यह नहीं लग सकता है कि आखिर टैक्स कितनी चोरी हुई है, किसने कितना माल चोरी किया और राजस्व को कितना नुकसान किया। लेकिन जो 300 अधिकारी कर्मचारियों की जो टीम आयकर विभाग की वो लगातार छापेमारी कर रही है और लगातार कार्रवाई जारी है। अब कार्रवाई पूरी होने के बाद ही स्पष्ट हो सकेगा कि आखिर टैक्स कितनी चोरी की गई, ज्वेलर्स वालों ने राजस्व कितना नुकसान।
हापुड़ के कोतवाली पिलखुवा स्थित रामा मेडिकल कॉलेज का कारनामा सामने आया है, जहां छात्रों को एमएस व एमडी करने के नाम पर बच्चों के दाखिले लिए गए, उनसे 1,75,000 रुपए भी जो है पेपर के लिए गए। उसके बाद जो बच्चों को पता चला कि स्कूल जो है वो जो कॉलेज है उसकी मान्यता ही नहीं है, तो बच्चे लगातार 5 दिन से स्कूल में धरना दिए हुए हैं और जो मेडिकल सुविधाएं जो वहां दी जा रही थी, ओपीडी जो दी जा रही थी, सबको ठप कर दिया है। बच्चे ओपीडी के कैंपस में ही धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और उनकी मांग है कि जो ये छल मेडिकल कॉलेज ने किया है और तो जल्द से जल्द इसको जो है उनका शॉर्ट आउट किया जाए और छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ नहीं किया जाना चाहिए। हापुड़।
बहराइच के थाना मोतीपुर क्षेत्र में सरयू नदी में डूबकर पिता पुत्र सहित एक ही परिवार के 3 लोगों की मौत का मामला सामने आया है।
घटना की सूचना पर परिवार में कोहराम मच गया। परिजनों ने स्थानीय गोताखोरों की मदद से तीनों शवों को नदी से बाहर निकाल लिया है। घटना की सूचना पर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शवों को कब्जे में लेकर वैधानिक कार्रवाई शुरू कर दी है। घटना थाना मोतीपुर क्षेत्र के सरपंचपुरवा बघा की है, जहां के निवासी कमलेश के पुत्र नदी पार कर खेत जा रहे थे। वो तेज बहाव और चक्रवात के चलते डूबने लगे, जिन्हें बचाने के लिए उनका चचेरा भाई नदी में कूद गया, लेकिन वो भी डूबने लगा, जिसे देखकर पिता कमलेश भी नदी में कूद गए और उन्होंने बेटे और भतीजों को बचाने का प्रयास किया, लेकिन वो अपने बेटे और भतीजे को बचा तो ना सके, लेकिन वो खुद नदी में डूब गए। घटना के बाद इलाके में कोहराम मच गया। घटना की सूचना पर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर वैधानिक कार्रवाई शुरू कर दी है।
जिले में एक दुखद घटना हुई है। सैनिक क्षेत्र थाना अंतर्गत ननमई मोड़ के पास एक बालू लदे ट्रक और कंटेनर भयंकर भिड़ंत हो गई, जिसमें कि 4 से लोग फंस गए, जिसमें 3 की मौके में मौत हो गई और एक घायल हुआ, जिसे पुलिस ने तत्काल जिला चिकित्सालय में भर्ती करवाया। बात करें अगर कि बालू लदा ट्रक और कंटेनर में एक भयंकर भिड़ंत हुई है, जिसमें कई घंटे तक मशक्कत के बाद पुलिस ने डेड बॉडी निकाला और एक घायल अवस्था में जो था उसको तत्काल जिला अस्पताल एम्बुलेंस के द्वारा भेजा गया। जैसे ही एक्सीडेंट हुआ स्थानीय लोग मौके पर पहुंचे, पुलिस को सूचना मिली और पुलिस मौके पर पहुंची और तत्काल जेसीबी लगा करके तीन घायल अवस्था में जो थे, एक चारों घायल थे, उनको मैं जेसीबी के द्वारा उनको बाहर निकाला गया। लेकिन तब तक 3 लोगों की मौत हो चुकी थी और एक घायल हो गया था, जिसको जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया। ये मामला सैनी अंतर्गत थाना के अंतर्गत ननई मोड़ के आसपास का मामला है, जहां पे हाईवे NH2 के आस में ये भिड़ंत हुई है, जो एक बहुत बड़ी भिड़ंत थी और मौके पे 3 लोगों की मौत हुई है और एक घायल हुआ है।
मऊ जनपद के जिला अधिकारी ने खनन माफियाओं पर अंकुश लगाने के लिए पहले से ही आदेश जारी कर रखे हैं। वहीं पर खनन माफिया रातों रात को खनन को अंजाम दे रहे हैं। 12 बजे के बाद अवैध खनन का सिलसिला जारी है। बात की जाए तो पुलिस की मिली भगत और खनन विभाग के मिली भगत के चलते रातों रात में खनन माफियाओं के हौसले बुलंद हैं और जेसीबी का प्रयोग करके खनन तेजी से कर रहे हैं। ऐसे में देखना होगा कि विभाग के ऊपर और पुलिस के ऊपर जिला अधिकारी के आदेश के प्रभाव कितना मजबूत साबित होते हैं।